आज का हमारा topic division of polynomial by division method है और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए। चलिए शुरू करते हैं।
आज का हमारा टॉपिक है division of polynomial. अभी यहाँ पे बाइनोमियल टर्म जब दी होती है, ओके, यहाँ पे जब divisor में बाइनोमियल टर्म होती है तब आपको डिवीज़न करना है, तो ये division method से हम कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे बाइनोमियल टर्म है, यहाँ पे divisor में अगर मोनोमियल होती तो इजीली हो सकता था। अभी बाइनोमियल को अभी डिवाइड करना है तो आपको यही मेथड यूज़ करना होगा। ये मेथड इजी है, बहुत हार्ड मेथड नहीं है। अभी यहाँ पे देखो, यहाँ पे डिविडेंड ये दिया हुआ है और divisor एक्स प्लस वन दिया हुआ है। अभी यहाँ पे सिंपल डिवीज़न करना है, किस तरह से देखो, पहले आपको क्वेश्चन फाइंड आउट करना है। तो क्वेश्चन कैसे फाइंड आउट करेंगे वो आपको यहाँ पे देखना है। तो आपको है ना डिविडेंड का जो फर्स्ट टर्म है ना, डिविडेंड का फर्स्ट टर्म कौन सा है, टू एक्स क्यूब, ओके, उसके साथ divisor का फर्स्ट टर्म डिवाइड करना है। ओके, तो यहाँ पे देखो ये मैंने किया हुआ है कि डिविडेंड का फर्स्ट टर्म के साथ divisor का फर्स्ट टर्म डिवाइड किया, तो अभी जो आपको आंसर मिला ना वो क्या मिला, कोशंट मिला। ओके, तो वो जो मिला two x cube divide x, तो आपको टू एक्स स्क्वायर मिला। तो टू एक्स स्क्वायर है ना वो फर्स्ट टर्म होगी कोशंट की। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्वेश्चन की फर्स्ट टर्म मिल गई। ओके, तो इतना तो पता चल गया कि क्वेश्चन की फर्स्ट टर्म कैसे मिले। अभी आपको क्या करना है, जो क्वेश्चन जो मिला है उसके साथ divisor मल्टीप्लाई करना है। अभी divisor क्या है, एक्स प्लस वन, तो इसका मल्टीप्लाई यहाँ पे दिया हुआ है two x square multiply x plus one. तो आपको डिवीजन तो मालूम है, two x square into x, तो क्या होगा, टू एक्स क्यूब आएगा। ओके, बाद में two x square into one यानी टू एक्स स्क्वायर आएगा। ओके, ये टू एक्स स्क्वायर दोनों टर्म के साथ मल्टीप्लाई होगा, वो तो आपको मालूम ही है। तो आपको ये मिला। अभी जो आंसर आता है ये, ये आंसर आपको क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करना है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे आप देखो सब्ट्रैक्ट करना है। अभी जब सब्ट्रैक्ट करोगे ना तब देखना है कि जिसमें आप सब्ट्रैक्ट कर रहे हो वो लाइक टर्म होनी चाहिए, यानी एक्स क्यूब के साथ एक्स क्यूब, एक्स स्क्वायर के साथ एक्स स्क्वायर। अदरवाइज सब्ट्रैक्शन नहीं, नहीं कर सकते, उसको एज it is remainder में आ जाएगा, अदरवाइज वो रिमाइंडर में एज it is आ जाएगा। तो अभी यहाँ पे देखो, यहाँ पे हम सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं। अभी सब्ट्रैक्शन में क्या होता है, साइन चेंज होती है। तो यहाँ पे देखो पॉजिटिव का नेगेटिव साइन हो गया, दोनों पॉजिटिव है तो दोनों क्या हो गया, नेगेटिव हो गया। समझ में आ गया। अभी क्या करना है, यहाँ पे two x cube minus two x cube यानी कैंसिल हो जाएगा, और माइनस सिक्स का माइनस सिक्स एक्स स्क्वायर और माइनस टू एक्स स्क्वायर, तो माइनस सिक्स एक्स स्क्वायर और माइनस टू एक्स स्क्वायर तो क्या होगा, minus eight x square. Okay, तो वो यहाँ पे दिया हुआ है remainder minus eight x square आया इधर पे देखो। अभी minus eight x square remainder आया और x plus seven as it is नीचे आ गया, नीचे x, x plus seven as it is आ गया है।
अभी आपको क्या करना है, माइनस एट एक्स स्क्वायर है ना रिमाइंडर, जो फर्स्ट टर्म ऑफ रिमाइंडर है ना उसको किसके साथ डिवाइड करना है, यहाँ पे देखो फर्स्ट टर्म ऑफ रिमाइंडर को first term of first term of the divisor से डिवाइड करना है। देखो ये फर्स्ट टर्म है divisor की एक्स, ओके, तो जो फर्स्ट टर्म है divisor की उसके साथ डिवाइड करना है। तो यहाँ पे देखो minus eight x square upon x, यानी first term of remainder divide first term of divisor. तो हमको क्या मिला, minus eight x square upon x यानी माइनस एट एक्स, ओके। तो ये आपको सेकेंड टर्म मिली क्वेश्चन, यहाँ पे देखो ये सेकेंड टर्म मिली क्वेश्चन, ओके। तो आपको इस तरह से क्वेश्चन पहले फाइंड आउट करना है। क्वेश्चन हो गया, बाद में आपको क्या करना है, क्वेश्चन का मल्टीप्लिकेशन किसके किसके साथ होगा, divisor के साथ, ओके। तो अभी divisor के साथ मल्टीप्लिकेशन हो रहा है। देखो यहाँ पे, ये देखो यहाँ पे दिया हुआ है माइनस एट एक्स है जो आप देख रहे हो यहाँ पे, तो माइनस एट एक्स है, माइनस एट एक्स वो क्वोशंट है और एक्स प्लस वन divisor है, तो माइनस एट एक्स है वो दोनों टर्म के साथ होगा, minus eight x into x positive into negative तो नेगेटिव होगा, और एट एक्स इंटू एक्स यानी एट एक्स स्क्वायर आएगा, तो माइनस एट एक्स स्क्वायर आया। बाद में आपको माइनस एट एक्स को वन के साथ भी करना है, ओके, तो minus eight x into one negative into positive तो नेगेटिव आएगा, एट एक्स इंटू वन यानी माइनस एट एक्स आया। अभी आपको क्या करना है, यहाँ पे ये जो आपको टर्म मिली है उसको सब्ट्रैक्शन करना है। यहाँ पे देखो यहाँ पे सब्ट्रैक्शन किया है, ओके, सब्ट्रैक्शन करना है। सब्ट्रैक्शन में क्या होता है, साइन चेंज होती है, ओके, साइन चेंज हो गई, देखो ये पॉजिटिव साइन चेंज हो गई, दोनों नेगेटिव था तो पॉजिटिव हो गया। अभी यहाँ पे देखो eight minus eight x square और प्लस एट एक्स स्क्वायर तो क्या होगा, कैंसिल होगा, okay, minus eight x square और प्लस एट एक्स स्क्वायर तो कैंसिल हो जाएगा। अभी प्लस एक्स और plus eight x, plus x और प्लस एट एक्स तो क्या होगा, नाइन एक्स होगा, ओके, एट प्लस वन यानी नाइन, तो यहाँ पे देखो नाइन एक्स आ गया। अभी देखो सेवन तो एज it is यहाँ पे नीचे आ गया, ओके, जैसे हम डिवीज़न में करते हैं इस तरह। अभी एट एक्स प्लस सेवन, अभी एट एक्स प्लस सेवन आ गई रिमाइंडर, ये जो आ गई आपको रिमाइंडर मिली, उसका फर्स्ट टर्म क्या है, नाइन एक्स है, तो रिमाइंडर का फर्स्ट टर्म है उसके साथ किसको डिवाइड करना है, divisor का फर्स्ट टर्म। तो यहाँ पे देखो नाइन एक्स डिवाइड एक्स, तो आंसर क्या आया, नाइन। वो जो नाइन मिला ना वो आपको क्या मिला, क्वोशंट मिला, ओके, क्वोशंट की थर्ड टर्म में। अभी क्वोशंट को किसके साथ मल्टीप्लाई करना है, divisor के साथ। तो अभी देखो यहाँ पे, यहाँ पे देखते हैं देखो divisor के साथ मल्टीप्लाई किया है। ओके, नाइन जो है वो क्वोशंट है और ये divisor है, तो नाइन इंटू एक्स तो नाइन एक्स आएगा, नाइन इंटू वन तो नाइन आएगा। ओके, तो दोनों टर्म के साथ मल्टीप्लाई किया। ओके, तो, तो अभी हमको क्या मिला, नाइन एक्स प्लस नाइन मिला। देखो हमको नाइन एक्स प्लस नाइन मिला। अभी इसको क्या करना है, हमको सब्ट्रैक्शन करना है। तो अभी देखो हम सब्ट्रैक्शन करेंगे। अभी यहाँ पे देखो सब्ट्रैक्शन किया वो, अभी यहाँ पे देखो नाइन एक्स प्लस नाइन, अभी यहाँ पे सब्ट्रैक्शन किया तो साइन चेंज हो जाएगी, साइन चेंज हो जाएगी। तो अभी देखो nine x minus nine x तो क्या होगा, कैंसल, और सेवन माइनस नाइन तो सेवन माइनस नाइन तो क्या आएगा, अपोजिट साइन सब्ट्रैक्शन, तो क्या आएगा, टू आया, यहाँ पे टू आ गया, और बड़े की साइन नाइन नेगेटिव है तो माइनस टू आया, तो रिमाइंडर माइनस टू आई, और क्वेश्चन क्या आया, two x square minus eight x plus nine. Okay, तो इस तरह से हमको डिवीज़न करना है। अभी और एक एग्जांपल ले लेते हैं। यहाँ पे देखो ये एग्जांपल देखो, अभी यहाँ पे देखो, अभी यहाँ पे एक्स क्यूब दिया हुआ है, यहाँ पे एक्स स्क्वायर दिया हुआ है। ओके, तो अभी एक्स क्यूब है और यहाँ पे एक्स स्क्वायर है, तो x cube divide x square, ऐसा क्यों किया हमने, क्योंकि हमको क्वेश्चन फाइंड आउट करना है। तो डिविडेंड का फर्स्ट टर्म डिवाइड डिवाइस divisor का फर्स्ट टर्म, तो हमको क्या मिलेगा, एक्स, तो हमको मिल गया एक्स। अभी आपको क्या करना है, जो एक्स है ना उसका मल्टीप्लिकेशन पूरा divisor के साथ हो जाएगा। ओके, पूरा divisor के साथ मल्टीप्लिकेशन करोगे तो आएगा x cube minus two x square plus x, इस तरह से आ गया। अभी आपको देखो यहाँ पे आ गया है, आ गया। अभी देखो यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे जीरो एक्स है। जीरो एक्स क्यों है, क्योंकि एक्स वाली टर्म ही नहीं है। अगर एक्स वाली टर्म नहीं है तो आपको जीरो एक्स करके लिखना है, अगर एक्स स्क्वायर वाली टर्म नहीं है तो जीरो एक्स स्क्वायर करके लिखना है, तो मिस्टेक ना हो। समझ में आ गया। अभी साइन चेंज हो, हो जाएगी यहाँ पे, पॉजिटिव का नेगेटिव, नेगेटिव का पॉजिटिव, पॉजिटिव का नेगेटिव, इस तरह से हो जाएगा साइन। अभी देखो यहाँ पे x cube minus x cube तो cancel, minus twelve x square plus two x square, opposite sign subtraction, तो क्या आएगा टेन एक्स स्क्वायर, और बड़े की साइन माइनस है तो माइनस टेन एक्स स्क्वायर आ गया। अभी देखो यहाँ पे जीरो में से माइनस एक्स माइनस एक्स जाएगा तो माइनस एक्स आएगा, और minus forty two as it is. समझ में आ गया ये। अभी, अभी माइनस टेन एक्स स्क्वायर है, divisor की फर्स्ट टर्म डिवाइड सॉरी रिमाइंडर की फर्स्ट टर्म है, ये रिमाइंडर की फर्स्ट टर्म है, डिवाइड एक्स स्क्वायर, तो x square x square cancel, तो माइनस टेन आया, वो माइनस टेन क्या आया, क्वोशंट। ओके, तो अभी आपको पहले क्वोशंट फाइंड आउट करना है, बाद में उसका मल्टीप्लिकेशन divisor के साथ, x square minus two x plus one, अभी माइनस टेन इंटू एक्स यानी minus ten x square minus ten into minus twenty minus two x minus minus plus twenty x और minus ten into plus one, negative into positive negative, ten into one यानी टेन, तो इस तरह से आता है minus ten x square plus twenty x minus ten. इधर पे देखो आ गया है, ये आ गया। अभी आपको साइन चेंज होगी, क्यों? क्योंकि सब्ट्रैक्शन कर रहे हैं ना, इसलिए साइन चेंज होगी। माइनस का प्लस हो जाएगा, प्लस का माइनस, माइनस का प्लस हो जाएगा, ये कैंसिल हो जाएगा। अभी माइनस ट्वेंटी एक्स तो माइनस एक्स तो माइनस ट्वेंटी वन एक्स आएगा। सेम साइन एडिशन, बड़े की साइन माइनस है तो माइनस, यहाँ पे अपोजिट साइन है तो सब्ट्रैक्शन, तो minus forty two plus ten, subtraction में थर्टी टू आएगा और बड़े की साइन माइनस है तो माइनस, तो माइनस थर्टी टू। ओके, अभी आगे नहीं होगा, क्यों नहीं होगा? अभी ये आपको रिमाइंडर मिल गई, अभी ये आगे क्यों नहीं होगा? क्योंकि इसका जो रिमाइंडर जो है ना उसका डिग्री कौन सा है, वन डिग्री है, और divisor का डिग्री कौन सा है, टू। अगर divisor की डिग्री से कम हो जाता है, जब divisor की डिग्री से रिमाइंडर की डिग्री कम हो जाती है, बाद में हम नहीं कर सकते। अभी ये रिमाइंडर आ गई, समझ आ गया? अभी देखो यही आंसर आया हुआ है। ओके, ये आंसर आ गया। इसकी डिग्री divisor से कम है, इसकी डिग्री वन है। अभी डिग्री कैसे पता चलेगा, उसका मैंने वीडियो यहाँ पे इस चैनल पर रखा हुआ है, डिग्री ऑफ द polynomial, तो उस हिसाब से हमको डिग्री पता चल जाएगी। यहाँ पे x का एक्सपोनेंट वन है, यानी इसकी वन, वन डिग्री हुई, और वहाँ पे एक्स स्क्वायर वाली टर्म थी, highest, highest exponent of variable two था, तो divisor की डिग्री टू है, उससे कम हो जाती है ना, तब ये रिमाइंडर आ जाती है। अभी आगे डिवीज़न नहीं हो सकता। Thank you for watching my video.
दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरी चैनल jaymin's Education को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को दबाइए।